स्टूडेंट्स, पिछली क्लास में हमने टाइप्स ऑफ और काइंड्स ऑफ सक्सेशन देखा था, पढ़ा था, उसके बारे में कुछ सीखा था। आज हम बात करेंगे हाइड्रार्क और हाइड्रोसियर की, जलारंभी अथवा जलक्रम। आपसे इस पर फुल क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपसे इसमें डेफिनेशन पूछी जा सकती है, हाइड्रार्क क्या होता है, या डेफिनेशन दे करके आपसे पूछा जा सकता है इसको आप क्या कहेंगे। हाइड्रार्क और हाइड्रोसियर, हाइड्रो और सियर, हाइड्रो मतलब पानी, आर्क और उसमें सियर का मतलब है उसकी क्रमिक अवस्थाएँ। पानी से आरंभ होने वाली क्रमिक अवस्थाएँ ही जलक्रमक कहलाती हैं या हाइड्रार्क कहलाती हैं अथवा हाइड्रोसियर कहलाती हैं। हमने पिछली क्लास में देखा था, पढ़ा था उसके बारे में कितने प्रकार के अनुक्रमण होते हैं। आज जो हम अनुक्रमण पढ़ने जा रहे हैं वो सक्सेशन जो है वो based on presence of water है। पानी के प्रेजेंस में जो शुरू होता है अनुक्रमण उसको हम हाइड्रार्क या हाइड्रोसियर कहते हैं। जो साधारण भूमि पर शुरू होता है उसे हम मिजार्क कहते हैं। जो मरुभूमि से शुरू होता है उसे हम जीरोसियर या जीरार्क कहते हैं। अब जीरार्क में भी कई कंडीशंस होती हैं, क्योंकि मरुभूमि अगर है, शुष्क जहाँ पर भूमि है वहाँ जो सक्सेशन शुरू होगा वो शेल से शुरू हो सकता है, यानी रॉक से शुरू हो सकता है जिसे हम लिथोसियर के नाम से जानते हैं, या मिट्टी से शुरू हो सकता है जिसे हम सैमोसियर के नाम से जानते हैं। सैमोसियर जो है वो पी साइलेंट है। अगर लवणीय मृदा से शुरू होता है तो उसे हम हेलोसियर कहते हैं। तो ये अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग प्रकार के ये कई प्रकार के अनुक्रमण दे रखे हैं, तो आप अपनी बुक के अकॉर्डिंग आप उसे याद करें। बेसिकली जो है वो सारी चीज़ें एक ही रहेंगी। तो आज हम बात करने जा रहे हैं, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हाइड्रोसियर और hydrarch. It is the succession which occurs in an aquatic environment. ये वो अनुक्रमण है जो कि तालाब अथवा झील के भीतर होता है, यानी वहाँ से शुरू होता है और इसमें अनुक्रमण की जो क्रमिक अवस्थाएँ आती हैं उनको हम जलक्रमक के नाम से जानते हैं। So such a type of succession does not necessarily lead to the transformation of aquatic communities to land communities.
This happens only in artificial and shallow ponds और लेक्स। आप कहें कि सागर है, ओशन, कि ओशन में सक्सेशन क्यों नहीं हुआ? तो ये जो सक्सेशन की जो स्टेजेस हैं ये ज़रूरी नहीं है कि मतलब हर बॉडी को ट्रांसफॉर्म कर दें, लेकिन वो थोड़ा-थोड़ा वहाँ परिवर्तन ला सकती हैं। So this happens only in artificial and shallow ponds और lakes where wave action hasten the process of soil erosion at the edges. The filling process speeds up and consequently the body of water disappears within few years and succession becomes quite recognizable under such conditions. So जहाँ पर जो वाटर वेव्स होती हैं, वाटर करंट्स होती हैं, वो वेव्स जब ज़्यादा विंड जो करंट्स होती हैं, वाटर वेव्स बहुत ज़्यादा आती जाती हैं और वो सॉइल इरोजन एक तरह से जो किनारे होते हैं उनको वहाँ पर एक तरह से सूखा बनाती चली जाती हैं। However, in large and deep water bodies or where powerful physical forces like strong waves persist for a long time, succession results in a stage, aquatic community in which any considerable further change is hardly recognizable. So, आज हम बात करेंगे जल, जलारंभी, जलारंभी अथवा जलक्रम या Hydrosere की। अब Hydrosere में एक वाटर बॉडी हम लेते हैं फॉर एग्जांपल, उसमें किस किस प्रकार के आपको क्रमिक अवस्थाएँ देखने की मिल-, देखने को मिलेंगी एक मतलब वेजिटेशन की। So different types of vegetation at different depths in a pond. अगर हम एक पॉन्ड एग्जाम्पल लेते हैं तो उसकी कौन-कौन सी स्टेजेस होंगी। हमने एक जगह, ये खैर बहुत वक्त लेती हैं चीज़ें, जो सक्सेशन होता है, अनुक्रमण काफ़ी लंबा वक्त के साथ में पूरा होता है, पर कुछ अगर बहुत शैलो पॉन्ड है तो वो कुछ समय में हमको एविडेंट भी हो जाता है, वो हमें दिखने भी लग जाता है, रिकॉग्नाइज हो जाता है। So process of aquatic succession is completed in the following stages. First stage is phytoplankton stage. Phytoplankton या पादप्लवक अवस्था होती है, वो प्रथम अवस्था होती है। सबसे पहले जो आते हैं इनिशियल स्टेज जो होती है सक्सेशन की, उसमें एल्गल स्पोर्स जो होते हैं वो वाटर बॉडी में लाए जाते हैं या वहाँ किसी प्रकार से आते हैं, जैसे ब्लू ग्रीन एल्गी और एल्गी, इनको हम फाइटोप्लैंक्टन्स के नाम से जानते हैं। कुछ जू प्लैंक्टन्स भी वहाँ पर मौजूद हो सकते हैं, कुछ बैक्टीरिया आ जाएँगे, ये सब बनेंगे वहाँ के पायनियर्स।
जो कि सबसे पहले आते हैं ऑर्गेनिज्म, उनको हम फर्स्ट ऑर्गेनिज्म को पायनियर्स के नाम से जानते हैं। And they colonize the primitive medium of the pond. वो जो ओरिजिनल पानी है, जो पॉन्ड का जो एक एक्वेटिक एनवायरनमेंट है, वहाँ पर कॉलोनाइज हो जाते हैं, बहुत सारी मात्रा में वो इकट्ठे हो जाते हैं और large amount of organic matter and nutrients contribute because of their various life activities. And as they die, they sink to the bottom sediments of pond to form a layer of muck. यानी वहाँ पर फिर एक लेयर वहाँ पर मडकी सी बनाते चले जाएंगे वो। जब उनके डाई हो जाएंगे वो पौधे तो एक तरह से वहाँ पर ड्राइनेस या कह लीजिए आप एक सेडिमेंटल एक फॉर्म सेडिमेंट सा बनता चला जाएगा, वहाँ पर मटकी लेयर सी बनती चली जाएगी। So first stage of hydrarch is flank phytoplankton stage, जिसमें ग्रीन ब्लू ग्रीन एल्गी हैं, बैक्टीरिया हैं, इस प्रकार के होते हैं जो कि एनाबीना माइक्रोसिस्टिस नाइट्रोजन के जो होते हैं कंपाउंड्स उनको भी ऐड करते चले जाते हैं उसमें। और फिलामेंटस फिर शैवालों के लिए ये बहुत ज़्यादा अनुकूल होता है। स्पाइरोगायरा है, क्लैडोफोरा है, हाइड्रोडिक्टियन है, ये सारे जो होते हैं वो उसमें पाए जाते हैं फाइटोप्लैंक्टोनिक स्टेज में। और फिर जल जो पॉन्ड की गहराई है उसकी डेप्थ को ये कम करते चले जाते हैं जैसे जैसे वो तल पे जमा होते चले जाते हैं। सेकेंड स्टेज जो इसकी होती है वो होती है सबमर्ज्ड स्टेज। हमने कहा पॉन्ड है, उसके सबसे ऊपरी वाली लेयर कौन सी हो गई, फाइटोप्लैंक्टन। उसके बाद उसमें जो डूबे हुए पौधे हैं उनको हम सबमर्ज्ड कहते हैं। अब ये सबमर्ज्ड दो प्रकार के हो सकते हैं, एक सिंपल सबमर्ज्ड है और दूसरी रूटेड सबमर्ज्ड है। जो सिंपल सबमर्ज्ड होते हैं वो एक तरह से लूज लेयर जब मटकी बन जाती है, जो बॉटम ऑफ the pond होता है वहाँ पर जब इकट्ठा हो जाता है कीचड़ कुछ, तो वहाँ उसमें कुछ रूटेड सबमर्ज प्लांट्स आ जाते हैं और कुछ पूरी तरीके से डूबे हुए रहते हैं। जैसे कि आप देखें एलोडिया है, हाइड्रिला है, पोटामोजिटोन है, वेलिस्नेरिया है, अट्रिकेरिया है, यूट्रिकुलरी, यूट्रिकुलेरिया जो है घटपादप जिसे आप, निपेंथिस है, यूट्रिकुलेरिया, ये इस प्रकार के जो पौधे हैं ये आपको 10 फीट गहरे उसमें अगर पॉन्ड है सबमर्ज वेजिटेशन आपको वहाँ पर दिखाई दे सकती है। और ये जो प्लांट्स होते हैं they further bring the change in the water body. जो वाटर का जो सबस्ट्रेटम है नीचे, उनकी डेथ के कारण जो पौधे की डेथ हो जाती है इनकी, लाइक ये यूट्रिकुलेरिया वेलिस्नेरिया की, तो वो फिर से ऊंचा कर देते हैं उसको, because they get deposited in the at the bottom.
And the eroded soil particles and other transported material continue to deposit at the bottom. The water level decreases, the water bottom rises and the water body becomes shallower. मतलब और छिछली हो जाती है बॉडी और जो हैबिटेट है वहाँ की वो gradually becomes less suitable for the submerged. अब देखिए जैसे जैसे उसमें पानी कम होता चला जाएगा और वो थोड़ी मड उसमें ज़्यादा इकट्ठा होता चला जाएगा तो डेफिनेटली जो सबमर्ज्ड पौधे हैं उनके लिए वो जगह अच्छी नहीं रहेगी, वो हैबिटेट उन्हें सूट नहीं करेगी क्योंकि अब पानी कम हो गया है तो वो डूब नहीं सकते वहाँ पर। फिर ये रिप्लेस हो जाते हैं दूसरी प्रकार की वेजिटेशन से, जो कि कैसी होगी, फ्लोटिंग होगी। तो हमने बात की फाइटोप्लैंक्टन सबसे पहले आए फर्स्ट स्टेज, सेकेंड स्टेज जिसमें डूबे हुए पौधे थे, सबमर्ज्ड पौधे थे जैसे यूट्रिकुलेरिया, सेरेटोफिलम वगैरह, और जो रूटेड सबमर्ज्ड थे आइसोइटिस होती है, वेरिसनेरिया, पोटामोजिटोन, ये आए। अब फ्लोटिंग में भी आप देखेंगे कुछ तो फ्री फ्लोटिंग है, कुछ रूटेड फ्लोटिंग है। तो फ्लोटिंग स्टेज में जो पानी की जो एक तरह की जो वाटर डेप्थ होती है वो चार से आठ फीट ही रह जाती है, और सबमर्ज जो वेजिटेशन होती है it start disappearing from its original place and the floating plants make their appearance gradually in that area. और ये सब रूटेड होते हैं हाइड्रोफाइट्स, जैसे कि नीलम्बो कमल, निम्फिया, ट्रापा, सिंघाड़ा, ये जो हैं पौधे जो हैं वो रूटेड एक तरह से फ्लोटिंग स्टेज वाले होते हैं। कुछ फ्री फ्लोटिंग भी आपको वहाँ देखने को मिलेंगे, जैसे अजोला, लेमना, वुल्फिया, पिस्टिया, साल्विनिया वगैरह वगैरह। And they become associate with the rooted plant due to the availability of salts and other minerals in abundance. वहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में उनको लवण, मिनरल्स मिल जाते हैं, इसलिए जो फ्री फ्लोटिंग प्लांट्स होते हैं वो भी काफ़ी अच्छे से फ्लरिश करते हैं, वहाँ बहुत अच्छे से उगते हैं। इनकी जो चौड़ी चौड़ी पत्तियाँ होती हैं, जैसे कमल की चौड़ी पत्ती होती है, ये क्या करती है, वाटर सरफेस को चेक कर देती है, रोक देती है, जिससे कि वहाँ पर नीचे की तरफ पानी में लाइट नहीं जाती और गहरी तल पर। And this may be one of the main causes responsible for the death of submerged plants. अब आप देखिए नेचर किस प्रकार से जो एक सक्सेशन को लीड करता है, वहाँ और किसी का कोई इंटरवेंशन नहीं है, लेकिन इस प्रकार के पौधे यानी फ्लोटिंग उसमें इस प्रकार के पौधे वहाँ पर मौजूद होते हैं जो कि क्या करते हैं, चौड़ी चौड़ी पत्ती वाले मौजूद हैं। और वो नीचे वाले जो प्लांट्स होते हैं सबमर्ज प्लांट्स, उनको एक तरह से वो ख़त्म करते जाते हैं, जिससे वो डिसअपियर हो जाएँ, क्योंकि उन्हें पानी पानी के ऊपर पत्ती आ जाने से उन्हें प्रकाश नहीं मिल पाता, वे खाना नहीं बना पाते और वो ख़त्म होने लग जाते हैं, उनकी डेथ होने लग जाती है। तो डिकम्पोजिंग ऑर्गेनिक मैटर जो होता है वो उनकी डेथ के कारण जो बनता है, it further build up the substratum and making the pond more shallower. जो सबमर्ज प्लांट्स होते हैं वो फिर से ख़त्म होने लग जाते हैं फ्री फ्लोटिंग के कारण, और वहाँ पर जो बॉटम होता है वो थोड़ा और ऊपर आ जाता है, पानी और कम हो जाता है। जो नेक्स्ट स्टेज आती है वो होती है रीड स्वैम्प स्टेज। आप इसे रटिए मत, आप एक बार इसे समझिए कि सक्सेशन जो है कैसे क्रमिक रूप से आगे बढ़ रहा है। एंड वेरी मच एविडेंट कि पानी जैसे जैसे कम होगा तो एक तरह से वहाँ पर भूमि आती चली जाएगी। भूमि कैसे आएगी? पिछले पौधे जो हैं वो ख़त्म होंगे, वो और वहाँ पर ढेर करते चले जाएँगे अपने ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस का, और वहाँ पर पानी कम होगा और सबस्ट्रेटम बढ़ता चला जाएगा। नेक्स्ट जो इसकी स्टेज होती है वो होती है रीड स्वैम्प स्टेज, जिसे कि आप नरकुल अवस्था के नाम से भी जानते हैं। जब पॉन्ड जो होता है वो और भी शैलो हो जाता है, यानी about one two three feet के आसपास उसमें पानी रह गया बस, और हैबिटेट काफ़ी कुछ चेंज हो चुकी है फिजिकली, केमिकली, हर तरह से। तो ये बहुत फ्लोटिंग प्लांट्स के लिए अब ये सूटेबल नहीं रहती। और जो दूसरे प्लांट्स होते हैं जो कि उस दूसरे एनवायरनमेंट में, जो कि अब एनवायरनमेंट क्रिएट हो रहा है वहाँ पर, उसमें सूटेबल होते हैं, वो आना शुरू कर देते हैं। और जो पिछले फ्लोटिंग थे वो डिसअपियर हो जाते हैं gradually and they are replaced by amphibious plants. The nature आप देखिए अपने आप उनको आगे से आगे सुविधा प्रदान कर रहा है। एक पूरी जनरेशन खत्म हो रही है एक पौधे की, एक तरह के पौधों की, और दूसरी तरह के वहाँ पर आ रहे हैं। तो रीड स्वैम्प स्टेज में एक तरह से एम्फीबियस प्लांट्स मिलते हैं। एम्फीबियस आप सभी जानते हैं जो कि जल में भी रह सकते हैं और थल में भी अच्छे से जीवित रह सकते हैं। Plants which can live successfully in aquatic as well as aerial environment. जो एरियल एनवायरनमेंट है उसमें भी वो अच्छे से रहेंगे और पानी में भी रह सकते हैं, लाइक टाइफा, सैजिटेरिया, फ्रेगमाइटिस, इस प्रकार के जो पौधे होते हैं। The foliage leaves of such plants are exposed much above the surface and roots are generally found in mud और सबमर्ज्ड इन वाटर. एम्फीबियस हमने इन्हें क्यों कहा? क्योंकि इनका जो जल वाला, जल में जो होते हैं वो इनका जड़ वाला पार्ट होता है, और एयर में जो होता है वो इनका फॉलिएज वाला या पत्तियों वाला भाग होता है।
And they have well developed rhizomes and form a very dense cover on the water body due to their foliage leaves. पानी के ऊपर ये एक काफ़ी ऊंचा सा मतलब वो बना देते हैं फॉलिएज अपनी पत्तियों के कारण। इसके कारण क्या होता है, जब पत्तियां काफ़ी ज़्यादा ऊपर वाटर बॉडी के ऊपर आ जाती हैं, this cuts off the life sorry light penetration. इनके फॉलिएज लीव्स के कारण वहाँ की प्रकाश जो होता है वो अंडरनीथ नहीं जाता, जो नीचे उग रहे हैं प्लांट्स उन तक नहीं पहुँच पाता, और इस प्रकार से ये वाली स्टेज भी खत्म होने लग जाती है and becomes very difficult for floating plants. Submerge और फ्लोटिंग प्लांट्स के लिए यहाँ कम्प्लीटली उन्होंने एक रोक लगा दी है। किसने? रीड स्वैम्प स्टेज के प्लांट्स ने। And further deposition of soil and plant debris at the bottom bottom reduces the depth of water and makes the habitat less suitable for the pre existing plants. Pre existing plants मतलब रीड स्वैम्प स्टेज। अब रीड स्वैम्प स्टेज के लिए भी ये चीज़ सूटेबल नहीं रही, तो अगली स्टेज आती है इसकी सेज मार्श और मेडो स्टेज, या पंख या सेज मेडो स्टेज होती है। इस अवस्था में जो पादप होते हैं वो तेज़ी से वृद्धि करते हैं। इनमें राइजोम्स, बल्ब, ट्यूबर्स इस तरह की एडवेंटिशियस रूट्स पाई जाती हैं, दलदल में ये मिलते हैं। So the filling process finally results in a marshy soil which may be too dry for the plants of the pre-existing community, and now the plants adapted to this new habitat begin to appear in a mixed state along with the pre-existing community. अब इसमें जो मार्श मेडो स्टेज होती है उस स्थिति में दोनों प्रकार के पौधे वहाँ रहेंगे, कीचड़ में रहने वाले भी रहेंगे और जो पहले के मौजूद थे वो भी रहेंगे। जैसे साइपरेसी, ग्रामिनी कुल के जो पौधे होते हैं, जैसे जंकस है, आइरिस है, मेंथा है, सिम्बोपोगोन है, कैम्पेनुला है, ये फर्स्ट इवेडर्स होते हैं मार्शी एरिया के। दलदली इलाके में सबसे पहले आने वाले यही पौधे होते हैं। एंड they grow लग्जूरियंटली, बहुत अच्छे से ये उगते हैं, बढ़ते हैं। And modify the habitat in several ways, कई तरह के तरीके से ये हैबिटेट को मॉडिफाई कर सकते हैं, रूपांतरित कर सकते हैं। They have high rates of transpiration, जब ट्रांसपिरेशन ज़्यादा होगा तो रैपिड लॉस ऑफ वाटर होगा और धीरे धीरे क्या होगा, मड जो है वो एयर को एक्सपोज होती चली जाएगी। And as a result of which nutrients like ammonia and sulfides etcetera become oxidized to nitrate and sulfate. And these plant also trap the accumulate plant debris and wind और वाटर बॉर्न सॉइल पार्टिकल्स. ये उनको भी ट्रैप करना शुरू करती है, अपने अंदर जकड़ना शुरू कर देती है। Consequently a dry habitat results. जो हैबिटेट अब वहाँ पर नज़र आने लगती है वो कैसी होती है, सूखी स्टेज होती है।
आपको वहाँ पर ड्राई स्टेज नज़र आने लग जाती है। एंड सिक्स जो यहाँ पर आप जो स्टेज देखेंगे वहाँ पूरी तरह से अब मार्शी जो है वो वुडलैंड की तरफ अग्रसर हो रहा है। जो मार्शी एरिया है अब वो वुडलैंड में बढ़ रहा है। तो जैसे हमने कहा एम्फीबियस हो गई, मार्शी स्टेज हो गई, अब वुडलैंड की तरफ अगर हम चलें तो in the beginning some shrubs यानी झाड़ी वाले पौधे आएँगे और फिर बाद में मीडियम साइज रूट वाले पौधे आते हैं और ये पौधे फिर बनाते हैं वहाँ पर एक तरह से woodland. These plants produce more shade and absorb and transpire very large quantities of water. ये जो पौधे होते हैं ये क्या करते हैं, छाया अधिक देते हैं और अधिक ट्रांसपायर करते हैं, पानी भी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं। Thus they render the habitat more dry. इस प्रकार से वो क्या करते हैं, वहाँ के जो हैबिटेट आवास स्थान है उसको और भी सूखा बना देते हैं। ये शेड लविंग हर्ब्स यहाँ पर आते हैं जो कि पेड़ों के नीचे, झाड़ियों के नीचे उग जाएँगे। और कुछ प्रोमिनेंट जो प्लांट स्पीशीज़ इसकी होती हैं जैसे अकेशिया है, केशिया है, सैलिक्स है, टर्मिनेलिया है, ये प्लांट्स वहाँ पर आपको देखने को काफ़ी मिलते हैं। By this time there is a there is much accumulation of humus, क्योंकि अब इतने प्लांट्स डेड हो चुके जो सारे पिछली स्टेजेस के थे कि वहाँ बहुत अच्छे अमाउंट में ह्यूमस इकट्ठी हो जाती है और rich flora of micro organism भी वहाँ पर डेवलप हो जाता है साथ ही साथ वहाँ फ्लोर पर। और जो मिनरलाइजेशन होता है डेड ऑर्गेनिक मैटर का in the soil, it favours the arrival of new tree species in the area. इस प्रकार से अच्छा ह्यूमस का वहाँ पाया जाना और सॉइल के अंदर बहुत अच्छे से ऑर्गेनिक मैटर का मिक्स हो जाना, ये वहाँ पर क्या करेगा और दूसरे बड़े ट्रीज़ को उगने में मदद करेगा। जब वो ट्रीज़ हो जाएँगे तो वहाँ पर फॉरेस्ट स्टेज आ जाएगी, यानी जंगल वाली। काफ़ी लंबी series of sequential vegetational types के बाद में that occur during the process of succession, finally a climax vegetation occur, चरम अवस्था आ जाती है। जो चरम अवस्था होगी उसमें soil level has raised much above the water level by progressive accumulation of humus and soil particles and habitat become more dry and certainly better aerated now. अब बहुत अच्छे से एरेटेड हो जाती है सॉइल, पानी बिल्कुल ख़त्म हो जाता है और वहाँ पर मडीनेस ख़त्म हो जाएगी क्योंकि वुडलैंड आ चुका। And such a habitat now forms a home to woody trees. अब वुडी ट्रीज के लिए ये घर बन जाता है, mostly in the forms of a mesophytic forest that comprises of a self sustaining, stable and uniform plant community. अब इस चरम अवस्था में जो फॉरेस्ट स्टेज आ जाती है वहाँ एक तरह से पेड़ों के लिए वो घर बन गया है बहुत अच्छा सा, जो कि अपने आप को मेंटेन करके रख सकता है, स्थायित्व दे सकता है।
और क्लाइमैक्स फॉरेस्ट में जो आएँगे वो बहुत प्रकार के पौधे देखने को मिलते हैं, जिसमें हर्ब्स होंगे, श्रब्स होंगे, मॉसेज होंगी, लाइनर्स होंगे। लाइनर्स का मतलब वुडी क्लाइंबर, क्लाइंबर्स होंगे, हर्बेशियस जो होते हैं प्लांट्स के क्लाइंबर, इंसेक्टिवोरस प्लांट्स देखने को मिल सकते हैं, पैरासिटिक फंजाई मिलेगी, bacteria, virus and a variety of parasitic associations would be there. Trees however are the dominants and they have a control over the entire vegetation. हमने फॉरेस्ट कहा तो निश्चित रूप से यहाँ पर जो ट्रीज मौजूद होंगे वही पूरी वेजिटेशन को कंट्रोल करेंगे। The detritivores and the decomposers functions efficiently here, making the soil rich in organic materials. जितने भी वहाँ पर माइक्रोब्स होंगे वो सब डेड प्लांट जो मटेरियल्स होंगे उन सबको ह्यूमस में कन्वर्ट करते जाएँगे। So a complete harmony develops between the plant community and the habitat at the climax. जो क्लाइमैक्स स्टेज होगी वहाँ पर पूरी तरह से तारतम्य होता है प्लांट कम्युनिटी और उसकी हैबिटेट में। इन ट्रॉपिकल अगर आप क्लाइमेट्स को देखें जहाँ की हैवी रेन्स होती हैं, tropical rain forest develops. Temperate regions में आप देखेंगे तो वहाँ पर जैसे एसर वगैरह, क्वेरकस, ये प्लांट्स आपको देखने को मिलेंगे ज़्यादा ट्रीज। मॉडरेट जहाँ रेनफॉल हो, रेनफॉल होगी वहाँ पर ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट डेवलप हो जाते हैं। तो इस प्रकार से इन स्टेजेस को फॉलो करते हुए जो एक पॉन्ड था वो किस में कन्वर्ट हो गया अब एक फॉरेस्ट में, और उसकी क्लाइमैक्स वेजिटेशन कौन सी हो गई, ट्रीज हो गए और वो फॉरेस्ट स्टेज में पाए जाते हैं। इस प्रकार से आज हमने Hydrosere के बारे में जाना, जो जलानुक्रमक होता है वो किस प्रकार से बनता है, किस प्रकार से उसमें सक्सेशन आता है। नेक्स्ट उसमें क्लास में हम पढ़ेंगे जीरोसियर।